Hello my friends, welcome you all in Lakharajo English Academy. कैसे हैं सभी दोस्तों? दोस्तों I will share with you very very important session that is grammar section preposition, because this is a hand written notes, so I will share, so please wait and watch. आइए अब इस पे हम चर्चा करते हैं और सभी चीजों को मैं बता दूं कि दोस्तों ये जो है Basic to Competitive हमारा ये सेक्शन चलेगा। सो प्लीज वीडियो में बने रहें और प्ले लिस्ट में जाकर के सभी चीज को देखते रहें और साथ में आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवश्य विजिट करें। देखिए दोस्तों यहाँ पे हम बात करेंगे Preposition. देखिए दोस्तों Preposition का सबसे पहले हिंदी जानेंगे। इसका हिंदी होता है दोस्तों संबंध सूचक शब्द। अब ध्यान दीजिएगा जो Preposition से हमें रिलेशन क्या होता है, संबंध सूचक। यानी आप सर ये समझ लीजिए कि जो Preposition एक वर्ड होगा ये हमें किसी ना किसी वर्ड से, खास करके नाउन हो या प्रोनाउन हो, इससे क्या होगा दोस्तों हमारा रिलेशन शो करेगा। अब बात करते हैं इस Preposition को अगर मैं दो खंड में तोड़ने का प्रयास करूं, that means pre and position. तो दोस्तों मैं बता दूं प्री का मतलब होता है बिफोर, that means पहले, और पोजीशन यानी इसका अर्थ होता है दोस्तों प्लेस यानी स्थान, कि इसका स्थान कहां होगा, यानी पहले। तो याद रखिएगा कभी भी Preposition का जो हम लोग प्रयोग करेंगे पहले के स्थान पे करेंगे। अब इस बात की पुष्टि दोस्तों मैं बता दूं आप इस डिफिनेशन से, नीचे दे डिफिनेशन से आप समझ सकते हैं। तो आइए दोस्तों यहाँ पे ध्यान देते हैं डिफिनेशन में क्या कहता है। देखिए अतः यहाँ पे देखिए Preposition एक ऐसा वर्ड होता है दोस्तों, यानी एक ऐसा शब्द होता है जो नाउन यानी संज्ञा या प्रोनाउन यानी सर्वनाम के पहले प्रयुक्त होकर, ध्यान दीजिएगा के पहले यानी बिफोर, यहां देखिए इस बात को मैं यहां पे लिखा हूं, के पहले यानी नाउन और प्रोनाउन अर्थात संज्ञा और सर्वनाम के पहले प्रयुक्त होकर के दोस्तों नाउन और प्रोनाउन का संबंध यानी रिलेशन सेंटेंस के अन्य शब्दों से दिखलाता है। ध्यान दीजिएगा जब भी Preposition आता है वो संज्ञा और सर्वनाम के ठीक पहले जाता है और उसका जो भी रिलेशन होता है, जितने भी वर्ड के रिलेशन होते हैं वो दोस्तों मैं बता दूं सेंटेंस के साथ अन्य शब्दों के साथ रिलेशन दिखलाता है कि आखिर इनका संबंध कैसा है। अब इस बात की पुष्टि दोस्तों आप चाहिए तो यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, एक इसका हम इंग्लिश डिफिनेशन भी लिखे हैं ताकि बाकी लोग भी इंग्लिश अगर इसे नोट करना चाहें तो आप अवश्य कीजिएगा। तो दोस्तों इसका सरल डिफिनेशन है कि अ Preposition is a word, यानी एक ऐसा शब्द है यूज्ड बिफोर, ठीक है, यानी ठीक बिफोर नाउन या प्रोनाउन टू शो इट्स, क्या चीज दिखाने के लिए, रिलेशन यानी संबंध, किसके साथ दोस्तों, तो with the other words of the sentence, यानी ये संज्ञा और सर्वनाम के ठीक पहले आता है और उस वाक्य में जितने भी वर्ड्स पहले से मौजूद होते हैं उनके साथ रिलेशन बताता है। अब दोस्तों इस बात की पुष्टि आप यहां में दिए गए, नीचे दिए गए आप महत्वपूर्ण एग्जाम्पल के माध्यम से समझ सकते हैं। देखिए ही लिव्स इन दिल्ली, वो कहां रहता है, दिल्ली में रहता है। तो दोस्तों देखिए पहले तो बात समझिए दोस्तों यहां पे ये क्या है, दिल्ली आपका क्या है, नाउन है, ठीक है, इसके ठीक पहले प्रयोग हुआ है इन, ध्यान दीजिएगा इन क्या है आपका Preposition हुआ। तो यहां पर देखिए अन्य शब्दों के साथ ये रिलेशन भी बताएगा कैसे, वो ही, यह ही क्या दोस्तों, तो ही का हिंदी होता है वह, और ये एक प्रोनाउन है अर्थात सर्वनाम है। तो वह रहता है, कहाँ रहता है, तो दिल्ली में। तो मे का जो इन का अर्थ होता है मे, ये आपको दिल्ली यानी संज्ञा के साथ संबंध बता रहा है। और जैसा कि मैंने ऊपर आपको यहाँ पे डिफिनेशन बताया कि नाउन और प्रोनाउन के ठीक पहले प्रयोग होता है और रिलेशन बताता है। रिलेशन बताता है किसके साथ, तो अदर वर्ड्स के साथ। तो दोस्तों ये भी वर्ड है, ये भी वर्ड है, ये भी वर्ड है, सभी वर्ड है। जैसा कि हम जानते हैं लेटर के माध्यम से यानी लेटर के समूह से यानी अक्षर के समूह से वर्ड का निर्माण होता है। तो यहाँ पे देखिए सभी लेटर्स के ग्रुप है, तो एक तरह से वर्ड हुए। और उस सेंटेंस में, इस पूरे इस वाक्य को हम लोग सेंटेंस यहाँ पे समझते हैं। He lives in Delhi, वो एक क्या सेंटेंस है, तो इन क्या है यहाँ पे आपका दोस्तों Preposition है। बाकी चीजें आप समझने के लिए नीचे दिए गए और एग्जाम्पल को समझ सकते हैं। जैसे she is fond of you, ठीक है, तो ऑफ यहाँ पे क्या दोस्तों, यहाँ देखिए यू क्या प्रोनाउन है और यहाँ पर भी सी क्या प्रोनाउन है। तो ऑफ का जो यहाँ पे Preposition क्या बता रहा है, she is fond of you. तो देखिए यहाँ पे इसका रिलेशन उसका किससे रिलेशन है, तो उससे। अब आए यहाँ पे नीचे दिए गए उदाहरण से भी आप बातों को समझने का प्रयास करते हैं। देखिए उदाहरण दिया गया दोस्तों, he prefers singing to dancing, यानी वो पसंद करता है क्या, तो सिंगिंग टू डांसिंग। तो यह देखिए टू का जो रिलेशन है इन दोनों के साथ संबंध बता रहे हैं और सभी वाक्य के साथ सभी वर्ड को आपस में एक मैचुअल बना रहा है। तो रिपीट करने के साथ आप दिए गए ऊपर को उदाहरण जितने भी डिफिनेशन देखे हैं आप पढ़ने के साथ साथ इस उदाहरण को समझने का प्रयास कीजिएगा। और देखिए बढ़ने के क्रम में यहाँ पे ध्यान दीजिए, she is about to come, यहाँ पे देखिए अबाउट एक Preposition है, यानी वो आने को है, वो आने वाली है, यहाँ पे अबाउट का सेंस होगा। अब यहाँ पे देखिए you must be contact, you must be content with the what you have, मतलब यहाँ पे विथ जो आपका रिलेशन बता रहा है सभी वर्ड्स के साथ। ठीक है दोस्तों, अब आगे बढ़ने के क्रम में यहाँ पे एक मैंने नोटिस बना कर रखा है, आप इसे देखिएगा। मैं आपको एक यकीनन के साथ मैं बता दूं दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, ये Basic टू कंपटीशन यहाँ पे हम लोग ग्रामर का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा Preposition Share किए जाते हैं। यानी इनफैक्ट यदि आप कंपटीशन एग्जाम में अपेयर होते हैं तो आप जानते होंगे इससे बहुत भली भांति महसूस करते हैं कि सबसे महत्वपूर्ण पार्ट्स ऑफ स्पीच का एक हिस्सा होता है Preposition, जिससे बहुत बहुतायत मात्रा में आपके कंपटीशन में सीधे रूप से प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। तो आप मेरे चैनल पर बने रहे और आपको डे बाय डे इस Preposition से प्लेलिस्ट में अलग बना करूंगा, आपको Share करता रहूंगा। आप ध्यान दीजिएगा दोस्तों, मैं बता दूं कि Preposition का सामान्यतः जो प्रयोग होता है ये नाउन, प्रोनाउन, जिरंड और इन्फिनिटिव और नाउन क्लाउज के ऑब्जेक्ट के पहले होता है, लेकिन कुछ परिस्थितियां के साथ भी होता है। इस बात को भी हम समझेंगे। जैसे कि दोस्तों मैं बता दूं, ये था आज का पार्ट वन सेशन और हम नीचे दिए गए एक एक्सरसाइज आपको करा देते हैं, इस पे बेसिस और नेक्स्ट डे यानी सेकेंड में आप जाइए, पार्ट टू हम इसी तरह लेकर आएँगे आपके साथ। तो चलिए इस एक्सरसाइज को पहले कर लेते हैं, जितना आज हम पढ़े उसको कर लेते हैं। तो देखिए एक्सरसाइज में कहा गया है दोस्तों, पहले तो इस बात को आप समझ यहाँ पे समझने का प्रयास कीजिएगा कि जो Preposition का प्रयोग सिर्फ नाउन प्रोनाउन के साथ ही नहीं बल्कि दोस्तों जिरंड और इन्फिनेटिव। जिरंड क्या होता है? तो ऐसे वर्ब जिसमें आईएनजी लगा रहता है और वो एज अ नाउन यानी एज अ सब्जेक्ट की तरह काम करता है, और इन्फिनेटिव जो टू प्लस वी वन का यूज होता है। ये सभी हम बातें डिटेल्स में नेक्स्ट वीडियो में अर्थात पार्ट टू में शेयर करेंगे। लेकिन दोस्तों मैं शॉर्ट बनाने का इसलिए प्रयास करूँ ताकि आप अच्छे से समझ सके। तो इस एक्सरसाइज है, इस एक्सरसाइज को आप करने का प्रयास कीजिएगा एंड आई होप आप नीचे कमेंट अवश्य कीजिएगा इस एक्सरसाइज को कंप्लीट करके। दो तीन मैं आपसे शेयर कर दूँ कि the book is on the table. तो देखिए ऑन यहाँ पे क्या है दोस्तों, Preposition, यानी जो किताब है किस पे है, तो किताब का रिलेशन टेबल के साथ बता रहा है। तो ऑन यहाँ पे क्या हो गया दोस्तों, Preposition हो गया। The pen is in the ink pot, ठीक है, यहाँ इंक पॉट में है, इन यहाँ पे Preposition हो गया। नेक्स्ट है the cat is under the table, जो बिल्ली है कहाँ है, टेबल के ठीक नीचे है, तो अंडर हमारा क्या हो गया, Preposition हो गया। तो दोस्तों इसी तरह का four and five six I request you and with hopefully कि प्लीज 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 यदि आप वीडियो देख रहे हैं तो आप तीन जो फोर फाइव सिक्स है मैं इजिली आपके साथ शेयर कर रहा हूं, आप इसका कमेंट अवश्य करो, इसका आंसर देने का प्रयास करिए। तो चलिए दोस्तों, today I will share with you very part of one preposition. So I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगे। सो प्लीज आप वीडियो में बने रहे और नोट्स साथ में बनाते रहे। तो चलिए दोस्तों बाकी चीजें डिटेल्स में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा। आपका वीडियो बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद and thank you so much. So please care about everything. धन्यवाद।